Welcome to PRATAP CLASSES दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो हम बात कर रहे थे NCERT Book Solution छठी से बारहवीं तक की Indian Geography की बुक है ये, जिसमें हमने लोहा जो है खनिज संसाधन पढ़ रहे थे, जिसमें हमने लोहा खनिज के बारे में बात कर रहे थे। तो लोहा खनिज के अंदर हमने प्रकार पढ़े, तो जिसमें हमने मैग्नेटाइट और हेमेटाइट खनिज के बारे में जाना। आज हम जानेंगे लिमोनाइट जो खनिज का एक प्रकार है, इसके बारे में, जो कि हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को subscribe कर लीजिए और Bell icon दबाइए ताकि आपको इस प्रकार के Delly notification मिलते रहे। तो बात करते हैं लिमोनाइट की। यह अयस्क पीले रंग का होता है, जिसे हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड यानी जल योजित लोहा अयस्क भी कहा जाता है। यह निम्न कोटि का लोहा अयस्क होता है, जिसमें लोहांश की मात्रा जो है 35 से 50% पाई जाती है। पहले तो इसे क्या है, इसका रंग कौन सा होता है लिमोनाइट का, इसका रंग जो होता है पीले रंग का होता है। हेमेटाइट का रंग होता है हल्के भूरे रंग का, और लिमोनाइट का रंग हो गया पीले रंग का, और इसे क्या कहता है, हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड कहते हैं। इसमें जो लोहा की मात्रा कितनी पाई जाती है, 35 से 50% पाई जाती है, यानी सबसे अच्छा किस्म का हो गया मैग्नेटाइट, और सबसे अच्छी गुणवत्ता के बारे में तो हेमेटाइट कोयला जो कि सर्वाधिक पाया जाता है। आगे बात करेंगे, यह अयस्क पश्चिम बंगाल के रानीगंज कोयला क्षेत्र यानी दामोदर श्रेणी के लोहे युक्त स्लेटी पत्थरों में रानीगंज कोयला क्षेत्र में पाया जाता है। उत्तराखंड की बात करें तो गढ़वाल क्षेत्र में पाया जाता है। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में, हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा घाटी में जो है ये खनिज पाया जाता है। आगे हम बात करेंगे सिडेराइट। लोहा खनिज के कितने प्रकार है, चार प्रकार के, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट और लिनोनाइट, लिनोनाइट और इसके बाद सिडेराइट। सिडेराइट के बारे में कहते हैं यह अयस्क को आयरन, इस अयस्क को आयरन कार्बोनेट भी कहा जाता है, जिसमें लोहे का अंश जो है 10 से 48% तक पाया जाता है। इसका रंग भूरा होता है। इसका रंग कौन सा होता है, भूरा होता है। यह खनिज लोहे अयस्क का निम्न प्रकार है तथा अधिकतर जगहों पर आर्थिक रूप से व्यवहार्य नहीं है, यानी लगभग नहीं मिलता है। आगे हम बात करेंगे प्रमुख खानों की। छत्तीसगढ़ की बेलाडीला खान एशिया की बृहत्तम यंत्रीकृत लोहा अयस्क खान है। यहाँ के लोहा अयस्क का अधिकांश हिस्सा विशाखापट्टनम बंदरगाह से जापान को क्या है, बेचा जाता है। कहाँ पे है ये? छत्तीसगढ़ की बेलाडीला खान एशिया की बृहत्तम यंत्रीकृत जो है लोहा अयस्क खान है। आगे बात करेंगे, देश में लोहा अयस्क का कुल सिंचित भंडार लगभग तैंतीस हजार दो सौ छिहत्तर मिलियन टन है, जिसमें उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, गोवा, आंध्र प्रदेश तथा तमिलनाडु का क्रमशः शीर्ष स्थान है। आगे हम बात करेंगे प्रमुख भारत की प्रमुख खनिज पेटियों के बारे में। उड़ीसा झारखंड पेटी के बारे में बात करेंगे उड़ीसा में उच्च कोटि का हेमेटाइट किस्म का लोहा अयस्क जो मयूरभंज व क्योंझर में बादाम पहाड़ खदानों से निकाला जाता है। इसी से संलग्न झारखंड के सिंहभूम जिले के गुआ तथा नोआमुंडी से हेमेटाइट अयस्क का खनन किया जाता है। आगे हम बात करेंगे दूसरी पेटी की, जो है दुर्ग बस्तर चंद्रपुर पेटी। इस पेटी के बेलाडीला पहाड़ी श्रृंखला में अति उत्तम कोटि का हेमेटाइट पाया जाता है। इसमें जिसमें उच्च गुणवत्ता के लोहा अयस्क के चौदह जमाव मिलते हैं। इसमें इस्पात बनाने हेतु आवश्यक सर्वश्रेष्ठ भौतिक गुण विद्यमान है। इन खदानों का लोहा अयस्क विशाखापट्टनम से जापान एवं दक्षिणी कोरिया को निर्यात किया जाता है। जो ये है, ये जो दुर्ग बस्तर चंद्रपुर पेटी है, ये जो है हेमेटाइट के लिए बहुत ही अच्छी गुणवत्ता का लोहा इस्पात जो है उत्पादन करती है। यहाँ पे जमाव पाया जाता है इस पेटी के अंदर, जहाँ के कौन सी पहाड़ी है, बेलाडीला की पहाड़ी है। और यहाँ से क्या है, जो विशाखापट्टनम बंदरगाहें हैं वहाँ से क्या है जापान को और दक्षिण कोरिया से क्या है इसका निर्यात किया जाता है इस खनिज का। आगे बात करेंगे प्रमुख पेटी की, बेलारी चित्रदुर्ग चिक्कमलूर चिक्कमंगलूर तुमकूर पेटी कर्नाटक की। इस पेटी में लोहा अयस्क की वृहद राशि संचित है। कर्नाटक में अवस्थित कुद्रेमुख की खाने शत प्रतिशत निर्यात इकाई है। कुद्रेमुख निक्षेप को संसार के सबसे बड़े निक्षेपों में एक माना जाता है। लोहा अयस्क कंद्रब या गारा रूप में पाइपलाइन द्वारा मंगलुरु के निकट एक पतन पर भेजा जाता है। आगे हम बात करेंगे महाराष्ट्र गोवा पेटी की। महाराष्ट्र गोवा पेटी की यह पेटी गोवा तथा महाराष्ट्र राज्य के रत्नागिरी जिले में स्थित है। इस पेटी की का दक्षता से दोहन किया जाता है। इसका निर्यात मार्मोगांव पतन से किया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। अब बात कर लेते हैं हम 2017-18 के उत्पादन के आंकड़ों में कि प्रथम स्थान किसका है लोहा अयस्क के अंदर। प्रथम स्थान की बात करें तो उड़ीसा है, 102.17 मिलियन टन जो है खनिज का उत्पादन करता है लोहा अयस्क का। द्वितीय स्थान पर है छत्तीसगढ़, तृतीय स्थान पर है कर्नाटक और चतुर्थ स्थान पर है झारखंड। अब बात कर लेते हैं वर्तमान समय में विश्व में लोहा अयस्क के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, तो भारत का चौथा स्थान है। ये याद रखना है, कहीं ना कहीं Rajasthan police के एग्जाम में, वीडियो मेंस एग्जाम के क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यानी छः प्रतिशत हिस्सा पाया जाता है। मिनरल ईयर बुक 2017 के अनुसार देश में लोहा अयस्क का उत्पादन जो है एक सौ बानवे पॉइंट जीरो आठ मिलियन उत्पादन होता है। तो ये आपको याद रखना है। एक जो है मिनरल ईयर बुक के अनुसार 2017 के अनुसार जो है एक सौ बानवे पॉइंट जीरो आठ उत्पादन करता है खनिज संसाधन का। तो ये आपको याद रखना है आंकड़ा। मैंने ये पेटियां बता दी है खनिज की, जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती है, और ये इसके अंदर कौन सा जो है खनिज पाया जाता है और कहाँ पे इसका निर्यात किया जाता है और कौन सी इसके अंदर खाने पाई जाती है और किन पेटियों में सबसे अच्छा जो है कह सकते हैं खनिज संसाधन पाया जाता है। तो यहाँ से क्वेश्चन जो है एग्जाम में बहुत उठते हैं और पूछे जाते हैं, इसलिए मैं स्पेशल जो विद्यार्थी Rajasthan police की और वीडियो मेंस एग्जाम की या अन्य ऑल इंडिया स्टेट्स की तैयारी करें तो उनके लिए NCERT बुक का सोल्यूशन करवा रहा हूं, क्योंकि आपको पता है कि एग्जामिनर क्या है, NCERT की बुकों से ही क्वेश्चन अब की बार उठाए जा रहे हैं। तो इसकी PDF हमारे टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी। तो Jai Hind Jai Bharat दोस्तों।